प्यारे हैं ये बच्चे। What happened here?
दोस्तों, ऐसे तो इसराइल की गिनती दुनिया के सबसे छोटे देशों में की जाती है, लेकिन इसके बावजूद भी ये दुनिया के सबसे पावरफुल देशों में से एक है। ये एक ऐसा देश है जो चारों तरफ़ से अपने दुश्मनों से घिरा हुआ है और दुश्मन भी ऐसे हैं जिनसे वो लगातार लड़ता रहता है। इन सब के बावजूद भी 1948 में ये देश दुनिया के नक्शे में आ गया। ये देश अरब देशों के लिए किसी भयानक सपने से कम नहीं था। इसराइल के लोगों के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत देशभक्त होते हैं। अपने लोगों की देशभक्ति की वजह से ही ये अरब देशों के बीच में रह रहा है और उनसे आँखों में आँखें मिलाकर फक्र से जी रहा है। वेल तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसराइल के बारे में बताने जा रहे हैं। दोस्तों, वैसे तो ये जमीन इसराइल के लोगों की थी, क्योंकि बाइबल के अनुसार इस जमीन को 2000 साल ईसा पूर्व इनके नबी मूसा को दिया गया था। लेकिन इस्लाम के आने के बाद इस इलाके में मुसलमानों की संख्या बढ़ती चली गई, जिसके बाद यहाँ के ज्यादातर लोग इस्लाम धर्म को कबूल कर लेते हैं और जो बचे हुए यहूदी थे वो यहाँ से पलायन करके दुनिया के अलग अलग देशों में बस जाते हैं। लेकिन जब दूसरा वर्ल्ड वॉर हुआ तो यहूदियों ने अंग्रेजों का साथ दिया, जिसमें अंग्रेजों ने यहूदियों से कहा कि अगर वो ये वर्ल्ड वॉर जीत जाते हैं तो वो उन्हें इसराइल देश देंगे। कुछ ही सालों में वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है, जिसके बाद यहूदियों को एक नया देश दिया जाता है और ये देश कहीं और नहीं बल्कि अरब देशों के बिल्कुल बीचों बीच फिलिस्तीन में दिया जाता है। उस समय ये इलाका अंग्रेजों के कब्जे में था। इसके बावजूद भी अरब के सभी देशों ने इसका विरोध किया और इनके बीच जंग भी हुई, लेकिन इन तमाम जंगों को इसराइल ने जीत लिया। फिर धीरे धीरे इसराइल ने यहाँ पे अपने लोगों को बसाना शुरू कर दिया। पूरे दुनिया में बसे हुए इजरायली लोग यहाँ धीरे धीरे आने लगे और फिर देखते ही देखते यहाँ यहूदियों की संख्या में भारी बढ़ोतरी हुई। दोस्तों, इसराइल यहूदियों का मात्र एक देश है। इस देश का एक खास नियम है, अगर दुनिया के किसी भी हिस्से में यहूदी बच्चे का जन्म होता है तो उसे इसराइल की नागरिकता दे दी जाती है। यानी कि पूरी दुनिया में रहने वाले यहूदी इसराइल के नागरिक बन सकते हैं। वो जब चाहे तो इसराइल में आकर रह सकते हैं। इसराइल की राष्ट्रभाषा हिब्रू है। दोस्तों, हमारे देश में ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें हिंदी बोलने में शर्म आती है और संस्कृत का तो हमारे देश में बहुत बुरा हाल है। शायद ही कोई ऐसी जगह हो जहाँ पे संस्कृत का शब्द आपको लिखा हुआ दिख जाए। लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि हिब्रू भाषा का अंत मध्यकाल में ही हो गया था। इस भाषा को सीखने वाला कोई भी नहीं बचा था। लेकिन जब इसराइल की स्थापना हुई तो यहाँ के लोगों ने हिब्रू को दोबारा जिंदा किया और उसे इसराइल की आधिकारिक भाषा बना दी और इस तरह से खत्म हो चुके भाषा का दोबारा जन्म हुआ। 2008 के अनुसार इसराइल की कुल जनसंख्या चौहत्तर लाख है। देखा जाए तो ये मुंबई और दिल्ली जैसे शहरों की आबादी से भी कम है। वहीं एरिया के हिसाब से ये केरल से भी छोटा है। दोस्तों, इसराइल एक ऐसा देश है जहाँ के हर एक नागरिक को मिलिट्री ट्रेनिंग लेना अनिवार्य है। इसराइल का हर एक नागरिक, चाहे वो प्रधानमंत्री का बेटा ही क्यों ना हो, उसे कुछ समय के लिए सेना में काम करना जरूरी है, चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष। पंद्रह साल की उम्र से ही इसराइल में बच्चों की आर्मी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। वहाँ के नियम के अनुसार लड़कों को तीन साल और लड़कियों को दो साल सेना में काम करना जरूरी है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इसराइल की आर्मी बहुत छोटी है। अब जाहिर सी बात है कि जिस देश की जनसंख्या कम होगी उसकी आर्मी भी छोटी होगी, इसीलिए वहाँ के आम लोगों को आर्मी में शामिल किया जाता है ताकि जरूरत पड़ने पे वो लोग भी सेना के साथ खड़े हो सके।
ऐसे तो इसराइल एक डेमोक्रेटिक देश है, लेकिन वहाँ भारत की तरह लिखित संविधान नहीं है। वहाँ पे रहने वाले लोग और परंपराओं के हिसाब से नियम कानून बनाए जाते हैं। ये नियम कानून वक्त वक्त पे बदलते भी रहते हैं। दोस्तों, आपने अपनी जिंदगी में साइकिल तो जरूर चलाई होगी, लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछूं कि साइकिल चलाने के लिए कभी आपने लाइसेंस बनवाया है तो हो सकता है कि आपको हंसी आ जाए। लेकिन आपको बता दें कि इसराइल एक ऐसा देश है जहां पर साइकिल चलाने के लिए भी लाइसेंस बनवाना पड़ता है। इसके अलावा इसराइल दुनिया के उन नौ देशों में से एक है जिनके पास परमाणु हथियार हैं। इनके पास गजब का एयर डिफेंस सिस्टम है। इजरायली वायुसेना दुनिया की चौथी सबसे बड़ी वायुसेना है। इनके वायुसेना की ताकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सन उन्नीस सौ बहत्तर में फिलिस्तीन के कुछ लोगों ने इसराइल के प्लेन को हाईजैक कर लिया था और वो इस प्लेन को हाईजैक करके युगांडा ले गए, जिसके बाद ऑपरेशन थंडरबोल्ट चलाया गया। इस ऑपरेशन के तहत इसराइल की वायुसेना अपने देश से 4000 किलोमीटर दूर गई और केवल 90 मिनट के अंदर ही बंधक बने लोगों को छुड़ा लिया। ये दुनिया का मात्र एक ऐसा देश है जिसने अपने पूरे बॉर्डर को सील किया हुआ है। इसके पास गजब की एयर डिफेंस टेक्नोलॉजी है, जिसकी मदद से अगर कोई इन पर मिसाइल से हमला करता है तो वो मिसाइल हवा में ही नष्ट हो सकती है। केवल हथियार के ही नहीं बल्कि विज्ञान के मामले में भी यहाँ के लोग बहुत आगे हैं। मोटोरोला ने अपना पहला मोबाइल फोन इसराइल में ही बनाया था। माइक्रोसॉफ्ट के लिए पहला चिप भी इसराइल में ही बना था। इतना ही नहीं बल्कि पहला वॉइस मेल भी इसराइल में ही विकसित किया गया था। महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन भी यहूदी थे। उन्हें इसराइल के राष्ट्रपति बनने का ऑफर भी दिया गया था, लेकिन उन्होंने ये कहकर इस ऑफर को ठुकरा दिया था कि वो राजनीति में नहीं जाना चाहते हैं। इसके अलावा मार्क जकरबर्ग भी यहूदी हैं। दोस्तों, जब इसराइल बना तो ये पूरी की पूरी जमीन बंजर थी, जहां ना तो खेती की जा सकती थी ना तो पीने के लिए स्वच्छ पानी था। लेकिन जल्द ही इसराइल ने बहुत तेजी से तरक्की की और नई नई टेक्नोलॉजी विकसित की, जिसकी मदद से आज ये अनाज उगाते हैं और समुद्र के पानी को साफ करके पीने लायक बनाते हैं। इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद दुनिया की सबसे खतरनाक खुफिया एजेंसी मानी जाती है। इनके बारे में कहा जाता है कि ये अपने दुश्मनों को पाताल से भी ढूंढ निकालते हैं। कई बार तो इनका ऑपरेशन कई कई साल तक चलता रहता है, लेकिन कमाल की बात तो ये है कि इनके सभी के सभी ऑपरेशन कामयाब रहते हैं। मोसाद जैसे एजेंसियों की वजह से ही आज इसराइल अरब देशों के बीचों बीच रह रहा है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल उन्नीस सौ बहत्तर में खेला गया ओलंपिक गेम है, जिसमें फिलिस्तीन के लोगों ने इसराइल के बारह प्लेयर्स को मार दिया, जिसके बाद मोसाद ने ब्लैक सितंबर नाम का ऑपरेशन चलाया। इस ऑपरेशन में मोसाद को खुली छूट दी गई। ये ऑपरेशन अगले बाईस सालों तक चलता रहा और इस ऑपरेशन के तहत मोसाद ने एक एक फिलिस्तीनी को मार गिराया, जो उन बारह प्लेयरों के मौत के जिम्मेदार थे।